सांश्री में आप सभी का स्वागत है आए नज़दालते हैं आज की खास ख़बर करें सच नहीं है मुबाइल से जुड़ी यह बातें ना पाले गलत फहमें मुबाइल से जुड़ी ऐसे कई भ्रांतियां हैं जिनके बारे में हर कोई बात करता है और उसे फॉलो भी करता है लेकिन आपको उन बातों को सही माल लेने से पहले जान लेना चाहिए कि केवल यह कोई अफवाह तो नहीं चलिए हम आपको ऐसी ही पांच गलत फहमियों के बारे में बताते हैं जो की मुबाइल से जुड़ी हैं सेलफी का जमाना है ऐसे में जब भी आप कोई नया स्मार्टफोन खरीटते हैं तो कैमरे के मेगा पिक्सल सबसे पहले जानना जाते हैं जादा तर लोग सोचते हैं कि जिस मुबाइल के कैमरे में जादा मेगा पिक्सल होते हैं उसमें फोटो क्वालिटी जादा अच्छी होती है तो चलिए हम आपको बताते हैं कि ये बात बिल्कुल गलत है मेगा पिक्सल तब ही माये रखता है जब आप पिक्चर प्रिंट करवाते हैं असल में फोटो की क्वालिटी मेगा पिक्सल के अलावा और भी बहुत से चीजों पर डिपेंड करती है जैसे कैमरा लेंज, सेंसर, फोकस आदी आपने ये बात भी कई बार सुनी होगी कि अपने फोन को किसी भी दूसरे फोन या कमपनी के चार्जर से चार्ज मत कीजिए केवल उसी चार्जर का यूज कीजिए जो उस फोन के साथ हाया है ये बात भी बिल्कुल गलत है आप किसी भी टाइप का charger यूज कर सकते हैं चाहे वो किसी भी company का हो बस ध्यान इस बात का रखना है कि जो दूसरा charger हो वो duplicate ना हो बाकी कोई समस्या नहीं है यह भी आपने कई बार सुना होगा कि mobile को रात भर charging पर मत लगाईए आपका phone खराब हो सकता है या उसकी battery खराब हो सकती है सचाई तो यह है कि आप mobile को रात भर charge कर सकते हैं इससे आपकी battery को कुछ नहीं होगा इसका कारण यह है कि आजकल के mobile smartphone होते हैं आपका phone यह पहचान लेगा कि यह full charge हो गया है और खुद ही charging बंद कर देगा आम तोर पर लोग मानते हैं कि mobile में जितने ज़्यादा बार होते हैं उतना अच्छा signal होता है लेकिन ऐसा नहीं है mobile में signal बार केवल यह बताते हैं कि आपका mobile phone उस network tower से कितनी दूरी पर है अगर आप tower के एकदम पास जाकर phone call कर रहे हैं और उसी समय आपके उस इलाके में 4000 और लोग हैं जो call करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपका network एकदम busy हो जाएगा और आपको calling quality एकदम खराब ही मिलेगी इसलिए इस गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए ऐसा कहा जाता है कि data, wifi, bluetooth और GPS बंद करने से आपकी battery पर कम load होता है यह भी सला दी जाती है कि आपका mobile कम charge हो तो इन्हें turn off करने से कुछ मदद मिलेगी यह basic system service है जो कि आपके mobile में on होनी चाहिए ताकि यह आराम से काम कर सके सांच TV के लिए शालू कनोजिया की कास report अगर आपको यह खबर पसंद आई हो तो like विशेर करें और लगातार खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करें सांच TV और हाँ घंटी के निशान को दबाना न भूले सांच TV सबसे आगे सबसे पहले बने रही है हमारे साथ पलपल की खबरों के लिए अगर आपको यह खबरों के लिए भूले